हेलो बच्चों, पिछली कक्षा में हमने पाठ आठ समाप्त किया था। आज हमारा पाठ है पाठ नौ, री की मात्रा। आइए इसको ध्यान से पढ़ते और समझते हैं। पाठ नौ, री की मात्रा। आइए बच्चों, इसको ध्यान से समझते हैं। री की मात्रा, देखिए, समझिए और पढ़िए। अब बच्चों, यहाँ पे हमें क्या है, कुछ चित्र दिखाए गए हैं। जैसे पहला चित्र है वृक्ष का, तो वृक्ष में हमें व्र में नीचे र की आवाज आ रही है, तो हम व्र में नीचे र लगाएंगे। वो कैसे लगाते हैं बच्चों, उसे कैसे लिखते हैं? उसे लिखते हैं व जमा र बराबर व्र, यानी कि व के नीचे र लगाना। और वृक्ष कैसे लिखेंगे बच्चों पूरा? व जमा र जमा श्र बराबर वृक्ष, तो ये मिलकर बन गया वृक्ष। आइए बच्चों, इससे आगे देखते हैं। इससे आगे आता है हमारा मृग का चित्र। तो मृग में मैं में र की आवाज आ रही है, यानी कि मैं के नीचे र लगेगा। मैं के नीचे कैसे लगाएंगे र? मैं जमा र बराबर मृ। और इसे लिखेंगे कैसे बच्चों? मृग को मैं जमा र जमा ग बराबर मृग। इससे आगे देखते हैं बच्चों, आगे आता है हमारा ग्रह का चित्र। ग्रह में ग्रह के नीचे, ग के नीचे र की आवाज आ रही है, तो ग को कैसे लिखेंगे? ग जमा र बराबर ग्रह, यानी कि लिखने का क्या तरीका है? ग जमा र जमा है बराबर ग्रह। इसी के साथ बच्चों हम आगे देखते हैं इसके कुछ शब्द। आइए शब्दों का उच्चारण कीजिए। वृक्ष, मृत, कृपा, कृषि, वृष, कृष्ण, मृग, घृणा, अमृत, वृषभ। आइए बच्चों इसके आगे पढ़ते हैं। पढ़िए। कृपालु नाम के ऋषि हैं। जंगल में एक वृक्ष के नीचे उनकी एक कुटिया है। उनके पास एक मृग रहता है। वह मृग को घृत लगाकर रोटी खिलाते हैं। ऋषि जहां भी जाते हैं मृग भी उनके साथ साथ जाता है। तो ये सब बच्चों यहाँ क्या हुए? र की मात्रा के शब्द, यानी कि जो वर्ण के नीचे आती है मात्रा र, उसके ये शब्द हैं। आपको इन शब्दों को अच्छे से याद करना है। और बच्चों आप सब क्या करेंगे, इनको अच्छे से याद करेंगे और स्वयं बोलेंगे। इसी के साथ आता है बच्चों अब यहाँ पे हमारा अभ्यास कार्य। तो करते हैं हम अपना अभ्यास कार्य बच्चों। अभ्यास कार्य में हमारा पहला यहाँ पे दिया हुआ है मौखिक अभिव्यक्ति।
तो बच्चों, मौखिक अभिव्यक्ति में क्या होता है? हमें उच्चारण करना होता है। जैसे निम्नलिखित शब्दों का उच्चारण कीजिए, हमें प्रश्न दिया गया है। इसमें हमारे क्या क्या शब्द हैं? वृक्ष, मृग, सृजन, मात्र, कृपालु, कृष्ण आदि। आप सब बच्चे क्या करेंगे? इन शब्दों का अच्छे से उच्चारण करेंगे। आइए बच्चों, इसके बाद हम देखते हैं अपना आगे का प्रश्न। तो बच्चों, आगे का प्रश्न क्या है? बहुविकल्पीय प्रश्न। तो बहुविकल्पीय प्रश्न में क्या है बच्चों? सही उत्तर वाले गोले को रंगिए। अब इसमें क्या है बच्चों? इसमें कुछ चित्र दिए हैं और उनके क्या है? चार उत्तर, जिसमें कि एक उत्तर सही है। तो हमें बताना है सही उत्तर। आइए बच्चों, देखते हैं पहला प्रश्न। तो पहले प्रश्न का चित्र क्या है हमारा बच्चों? पहले प्रश्न का चित्र है हमारा तृण का। तो इसमें क्या तृण जो उत्तर है पहला, वो हमारा सही है। इसके आगे देखते हैं बच्चों, इसके आगे हमें चित्र में दिख रहे हैं एक ऋषि मुनि, यानी कि ऋषि। तो अब हमें यहाँ पे चार उत्तर दिए हैं, ऋषि, ऋषि, ऋषि और ऋषि। तो इसमें से सही उत्तर कौन सा है बच्चों? इसमें से ये वाला उत्तर यानी कि ऋषि, पहला जो उत्तर है वो सही है। अब बच्चों हम आगे का प्रश्न देखते हैं। आगे के प्रश्न में क्या है बच्चों? आगे के प्रश्न में हमें दिखाया है एक घड़ा जिसमें अमृत है, यानी कि अमृत। तो अमृत कैसे लिखते हैं बच्चों? अमृत, अमृत, अमृत और अमृत। तो बच्चों अमृत कैसे लिखते हैं? मैं के नीचे रे की आवाज आ रही है, अमृत। तो इसका उत्तर क्या हुआ बच्चों? इसका उत्तर अमृत ये वाला सही है। तो इसी के आधार पर बच्चों आपका यहाँ पे पाठ समाप्त होता है। बच्चों मुझे लगता है आपको री की मात्रा का जो शब्द हैं वो बहुत ही अच्छे से समझ में आए होंगे। अब आप सब बच्चे क्या करेंगे? आप सब बच्चे इसका अच्छे से अभ्यास करेंगे, इसका उच्चारण करेंगे और इसको लिखकर भी देखेंगे। और इसी के साथ बच्चों हम आपको मिलेंगे अगली कक्षा में। तब तक के लिए आप सभी बच्चे अपना ध्यान रखिए।